तो यास स्वागत है आप लोगों के मास्टर मेरी डग के चैनल पर मेरा नाम है रहूल और यह रिकॉर्डिंग हो रहे है एक स्टू प्रो से तो एक आईडिया किरे जाए अगर आप लिक्स फोन को एकर इसा यूस करना चाहतो तो यह रिकॉर्डिंग के लिए तो यह आज की पता रहा कि मेरा आरुजी फोन 2 का डिस्पले तूड़ गया था मेरे प्रिवेस वीडियो में लिंक नीचे मेल जाए अब चाहो तू देख सकते हो एक्जब में बदा था कैसे तूटा क्या तूटा इस तरह उड़ के गिरा गिर के तूटा था तो मैंने फोन को हम लोग ने पहले नहीं था मेरे फोन में या इसके आरा अपको थोड़ा बात में बता होगा और भी इसको क्लोस करेंगे इसलिए गोल्टा पूरा देखना अब उसके थिक कुछ दिन बाद जो है एसु सिख जी ने अपना कुछ चुस में दिखकर देना चालू कर दे यह रा एसु सिख इस तरह से अटक जाता है और यह पहले कैसा होता था कि यह आप पांच-छे बार करोगे तो इसमें कभी का बर एक बार हो जाता है लेकिन इन माई केस यह एवरी टाइम हो रहा था मतलब कुछ ना कुछ दिक्कत आ गई थी कैमरा पर यहां तक की कैमरा का मॉडियूल अगर उपर तरफ रखा यह मैंने सम्झो कैमरा उपर तरफ रखा तो जैसे मैंने पावर बटन दबाती है जैसे अब देखता तो अबी कैमरा प आपको पैसे देने पड़ेंगे और आपको पैसे देने पड़ते हैं चाहिए कोई भी फोन हो चाहिए वह समसुंग हो चाहिए आइफोन जो भी कहता है यह हमारा IP68 का प्रोटेक्शन है वहां पर अगर उन फोन में आपको लिक्विड डैमेज मिल गया या कंपनी लिक्वि लग बग 2-4 दिन और एक्स्टा ले लिए तो अलमस 15 दिन मत यह फोन मुझे फिर से रिसीव हुआ आज आज के दिन और इन लोग के बात कर लेते कि मेरा क्या था क्या नहीं था अब इसमें जो खराबी थी वह सुनके अब शॉक्त हो जाओगी शॉक्त हो जाओगे सॉरी त अब लगा था कि इसका जो यह चैमरा मॉडियूल है जो खराबी इसमें कुछ दिक्कत है यहां जो मोटर से लगे हुए यहां पर जो एक जॉइंट है जो उपर निचे करता शाद वो उसमें कुछ धूल बैढ़िया हो तो फिर वापर मैंने इसमें बात की तो मुझे यह प कोई दिक्कत नहीं है ठीक है यह फोन का कैमरा पर भी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब यहां पर एक और चीज में आप लो क्लियर कर दूँ कि मेरे भाई रोहन ने जब उसको यह कैमरा का इशू आ रहा था ता मेरा भाई जो है इसको यूज कर रहा था Android 10 पे ठीक है फिर तो उसने का सोचा कि शायद यह Android 10 का कोई गलिच हो तो वह एक शोर्ड करने के लिए Android 10 से Android 9 पे स्विच किया और यहां पर भी सेम प्रॉबलम होगा कि जब इसने स्विच कि Android 9 पे उसके बाद भी इसू कंटीनिउ आ रहा था ठीक है तो इसने क्या पिर से Android 10 में तर दिया श हमने आज रिसीफ किया तो यह फोन जो था Android 9 पे उनको भी डाउट था कि कही ना कहीं उनके UI में मतला अफडेट में कुछ दिक्कत हो सकता है क्या है तो तुम को पता नहीं कहां पर प्रॉबलम है चलो टेके जो का पाट उसके बाद क्या हुआ कि अब मैं बता तो कि में दि पर्पहुता है वह उनको तो यह कुछ लिए पर आवा फोन था नहीं हो रहा है और यहां पर एक और उस गयाए स्टेड चलों मेरे फोन मेनने भाव प्रॉण तो इसे बहुत है था तो कि रूद ना था फैंक कॉछ नहीं कि रूदने क्राइट मेरे फोन में ने कुछ था न पक्का तुम्हें गिरके ही तोड़ा है इसलिए तुम्हारा फोन हम भी तुमको पैसे देना पड़ेगा और पैसे बता है कितने देने पड़ते हैं मुझे मदर बोड को यही मतलब फोन को रिपार करवाने के लिए मोटर के लिए 22,000 विदाउट GST यह मदर बोड का प्राइस है 22,000 विदाउट GST मतलब उसके बाद ही कैमरा के पैसा कहां बचया प्रोसेटर के पैसे कहां बचया बचया रैम के कहां बचया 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 मुझे समझ में आ रहा है असुस वाला अपनी RMD कहां डाल दिया कुछ नहीं पता ल पता नहीं कितना फिर और हो जाएगा चलो ठीक है थैंक फूली मेरे फोन में कुछ इसा दिक्कत था नहीं और थैंक इन अटो अटो मास्टर मेंटर को फॉलो नहीं करते वरना उन्तों मेरे वाला वीडियो निए जापर मेरा फोन जैसे वीडियो में देख रहे है तो फिर पक्का रिपैर नहीं करते थैं चलो ठीक है यह तो इसकी बात और यह ओर चीज़ में यहां पर उनको रिप्रस्ट किया थै कि म जब यहां पर बोला कि भाई तुमने चीज़ को साफ क्यों नहीं किया तो उन्होंने कहां कि भाई आप यह फोन सब्मेट कर दो यह फोन बात करते हैं यहां पर तो मुझे किया रहो कि मतलब 15 दिन बात फोन आया फिर एक कैमेरा लें सो साफ करवाने के लिए मैं फिर से इनको मैंने फोन दिया था ना मेरा स्रिफ और सिफ डिस्प्ले थूटा था स्रिफ डिस्प्ले चका चक फोन पूरा ब्रेंड नहीं था था फोन पुरा ना भी नहीं था लेकि जब मैंने फोन रिसीफ किया ना मेरे फोन के यह बैंक कैमेरा पर यह स्क्रीन लगा हुआ है मै आपको में फोटो दिखाने माला हो अभी थोड़ी देर में यह में लिकाल के आपको दिखाऊंगा ताकि आप लोग बेटर समझ पाऊ क्योंके लिए आप लोग को समझना चाहिए कि यह चीज क्या है और आप लोग इस चीज को केरफूल रुखेगा जब भी आपना फोन सब्मिट करोगे तो यहां पर क्या हुआ इन लोग ने मुझे पूरा स्क्रेच मार के दिया है मतलब सीरिसली मैं अपना फोन को सब्मिट किया था एकदम ब्रैंड न्यू चका चक डिवाइस एक स्क्रेच ने और आज जब मैं फोन रिसीव कर रहो तो यहां पर स्क्रेच और तो कैमरा कॉलिटी में इतना कुछ फरक नहीं आया बद स्टिल क्यू मैं कॉम्प्रमाइस कर अब पर पैसे देखे कर वाए उसके बावज़त भी मुझे इतना सारा इस पूरा इस पूरा में लेंस स्क्रेच से वरा हुआ है और यहां पर सिरे बैं कैमरा नहीं अब जब फ्रन देखो यहां पर देख सकते हो धूल है इसे आप क्या बोल सकते हो कि इर्रिस्पॉनसिबि अब यहां पर यहां पर पैसे भी देख देखों को फ्री में कोई काम नहीं हुआ है उसके बावज़त भी फ्रंट श्राइमरे पर फ्रन चामेरा पर फूल स्क्रेच इस पूल मैंने जब इन गो दिया अज इस पूरा अलब करने कि अभी अद दिया था तो मैं उनको बता है कि यह क्या करके दिया है मुझे फोन के सा तो वह पता क्या करें क्या फोन को सब्मेंट कर दो हम फिर से बैंगलोर भेज़ते उनलोग साफ कर देंगे मैं बहुता है 15 दिन मैंने 14 इस फोन को मैं दिया था रिपैर करवाने के लिए अब मेरे पास फोन नहीं थे उस टैम पे असुस ने इकव प्रोमिस किया था जिन लोगों को याद होगा असुस ने लाइफ एबर में साफ साफ कहा था कि सिख जीग के रिप्लेस्मेंट में आपको एक स्पैर में फोन दिया जाएगा झावा लाष्ट यह का फ्लेक्षिप आयागि उडरी सोड़ी से आवाज आएगी इग्nor करना सॉरी लाष्ट यह का फ्लेक्षिप मिलेगा बट क्या हुआ क्या हुआ मुझे इसके रिप्रेस्में कोई फोन ही नहीं दिया तो मुझे रिपस फोन ही था बेसिकली यूस करने के लिए तो मैंने कुछ बोलाने उसे बात की नहीं बट स्टिल जो भी है यार यह सर्विस है असुस की तरफ से और मैं क्या बोलू अभी मतलब तो आप वहाँ पर जाके उनको डाल दो और वहाँ पर आपको करके दे देंगे और उन्होंने मुझे यह solution दिया है तो एक दिन में टाइम लिकाल के जाओंगा और उसका भी आपको वीडियो बना के देंगा अगर आप लोगो चेर यह तो निचे कमेंट करके बोल देना तो यह यह रहा मेरा experience Asus के साथ विच मैं बोलू कि Asus ने timing बड़ाबर रखी है जो उन्होंने मुझे पहले प्रॉमिस करता कि 15 दिन तो लगेंगे इसको timing ठीक था बड़ यह चीज बिल्कुल भी टॉरेबल नहीं है और यह मैं लिंक पे इसको को भीजने वाला हो ताकि वो भी समाझ पाए कि इसमें क्या दिक्कत थी तो उसको वीडियो अगर पसंद आए और कुछ भी इंफोर्मेटिक लगाओ तो नीचे लाइक से सब्स